स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। आज की ये जो वीडियो है वो आप सभी anganbadi सेविकाओं को पोषण ट्रैकर ऐप पे आगे काम करने में फ़ायदेमंद हो सकती है। तो इस वीडियो में हम आपको तीन ऐसी समस्याओं के बारे में बताने वाले हैं जो आप सभी anganbadi सेविकाओं को अगर ये समस्या हो रही है या फिर आगे चल के आपको ये समस्या होती है तो आप कैसे आसानी से इसको ठीक कर सकते हैं। पहली समस्या क्या है, अगर आपको यहाँ पे आधार वेरीफाई करने में प्रॉब्लम आती है, किसी भी बच्चे का न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं या फिर किसी गर्भवती को माइग्रेट करके स्तनपान कराने वाली कैटेगरी में भेजते हैं तो उस बच्चे का आधार वेरिफिकेशन अगर आप लोग करते हैं तो आपका आधार वेरिफिकेशन नहीं होता है। सही सही डिटेल्स भरते हैं फिर भी आपका आधार वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है, तो आप कैसे इसको एक ही क्लिक में ठीक कर सकते हैं। जी हाँ, मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि आप इसको एक ही क्लिक में आसानी से ठीक कर पाएंगे। और दूसरी बात, यहाँ पे जो anganbadi सेविकाओं को event वाली जो प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि उनके पोषण ट्रैकर ऐप में event वाला ऑप्शन वापस नहीं आ रहा है, तो उसको कैसे आप एक ही क्लिक में वापस ला सकते हैं। हमने एक कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से भी आप सभी से पूछा था कि कितने anganbadi सेविकाओं के poshan tracker ऐप में ये वाला जो ऑप्शन है event वाला वो वापस आ चुका है। तो लगभग सत्तर परसेंट anganbadi बहनों के द्वारा बताया गया कि हमारे poshan tracker ऐप में ये ऑप्शन वापस आ गया है। अभी भी तीस परसेंट anganbadi सेविकाएं जो है उनके poshan tracker ऐप में ये वाला ऑप्शन वापस नहीं आया है, तो इसको भी आप एक ही क्लिक में वापस ला सकते हैं। और तीसरी समस्या जो है, अगर आप यहाँ पे किसी कारणवश लॉग आउट कर देते हैं तो आपको लॉगिन करने में भी प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसको भी आप यहाँ पे ठीक कर पाएंगे। चलिए तीनों समस्याओं के बारे में हम लोग स्टेप बाय स्टेप जान लेते हैं कैसे इसको ठीक करना है। तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो ये जो समस्या है आप इसको आसानी से ठीक कर पाएंगे। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को आप anganbadi सेविकाओं के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी अगर इस प्रकार की प्रॉब्लम होती है तो वो आसानी से ठीक कर पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं बच्चों का आधार वेरीफाई को लेकर बहुत सारी समस्याएं चल रही हैं। उनको समस्या ये हो रही है कि आधार डिटेल सही सही भरने के बावजूद भी उनका आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं कि जिस बच्चे का यहाँ पे आधार वेरीफाई कर रहे हैं उसी बच्चे का यहाँ पे नाम शो कर रहा है। यहाँ पे जो आधार नंबर दिया गया है वो उसके माता या पिता का यहाँ पे हो सकता है। हमने तो यहाँ पे उसके माता का आधार नंबर दिया है, लेकिन यहाँ पे जो नाम शो कर रहा है वो उस बच्चे का नाम शो कर रहा है, जिसके चलते यहाँ पे आप लोग आधार वेरीफाई नहीं कर पा रहे हैं। तो इसको कैसे एक ही सेकेंड में इसको ठीक कर सकते हैं, देखिए सिंपल सी बात है कि आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो मोर वाला ऑप्शन देख रहे हैं इस मोर वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का जो ऑप्शन है इस पर अगर आप लोग क्लिक करते हैं और यहाँ पे सिंपली आप किसी भी भाषा को यूज़ कर रहे हैं तो आप सिंपली यहाँ पे इसको इंग्लिश कर देते हैं।
यानी कि इंग्लिश वाले पे सेट कर देते हैं तो ये जो आपका प्रॉब्लम है यहाँ पे आसानी से ठीक हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं कि हमने यहाँ पे इंग्लिश सेट कर लिया है और इंग्लिश सेट करने के बाद यहाँ पे हम आ जाएंगे आधार वेरीफाई वाले ऑप्शन में। यहाँ पे आने के बाद हम फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए जैसे ही हम यहाँ पे इंग्लिश सेट कर दिए तो देखिए यहाँ पे उस बच्चे के नाम के जगह पे उसके माता या पिता जिसका भी आप यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे उसका यहाँ पे नाम शो हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको आसानी से आप वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए मैं फिर से यहाँ पे आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। मोर वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट लैंग्वेज करेंगे। फिर से हम यहाँ पे हिंदी कर लेते हैं और इसको कंफर्म कर लेते हैं। तो कंफर्म करने के बाद यहाँ पे फिर से हम आ जाएंगे आधार वेरीफाई वाले में और आने के बाद देख सकते हैं कि सिर्फ लैंग्वेज सेलेक्ट करने से क्या इफेक्ट पड़ रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे फिर से उस बच्चे का नाम यहाँ पे आ गया है और उसके माता का नाम यहाँ से हट गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इसको आसानी से यहाँ पे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए फिर से हम आ जाते हैं यहाँ पे सिलेक्ट लैंग्वेज वाले ऑप्शन पे। आने के बाद यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंफर्म करेंगे और यहाँ पे चलिए अब आपको वेरीफाई करके दिखा देते हैं कैसे यहाँ पे वेरीफाई करना है। फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए स्वीटी के जगह पे यहाँ पे संगीता देवी आ चुका है। आने के बाद अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि आधार वेरीफाई कर लेंगे। देखिए जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि हमारा ईजिली यहाँ पे आधार वेरीफाई हो गया है। इसी प्रकार से आप लोग भी यहाँ पे वेरीफाई कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे event वाले ऑप्शन के बारे में। जैसे कि event वाले ऑप्शन में भी जिनका यहाँ पे event शो नहीं कर रहा है उनको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा तो आपको सिलेक्ट लैंग्वेज वाले पे क्लिक कर देना है। देखिए हमने यहाँ पे इंग्लिश किया है तो वहाँ पे जो भी event का ऑप्शन है वो दिखा रहा है। अगर आप यहाँ पे हिंदी कर देते हैं और यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं तो आप event वाले में जाएंगे और देखेंगे कि यहाँ से वो ऑप्शन हट गया है। देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही हम लोग लैंग्वेज सेलेक्ट कर रहे हैं वो ऑप्शन यहाँ से हट जा रहा है। फिर से यहाँ पे चलिए हम इसको क्लिक कर लेते हैं इंग्लिश वाले पे और यहाँ पे कंफर्म कर देते हैं और फिर से यहाँ पे event वाले को ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं event हमारा वापस आ चुका है। तो अगर आपको भी event वाला ऑप्शन ऐसा शो नहीं कर रहा है तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है इंग्लिश में, तो आपका ये जो event है वो वापस यहाँ पे आ जाएगा। और चलिए यहाँ पे हम तीसरी समस्या के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को लॉग आउट कर चुके होंगे या फिर आप इसको अनइंस्टॉल कर देते हैं या फिर आप इसको इस प्रकार से क्लिक करके यहाँ पे ऐप इन्फॉर्मेशन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देते हैं और इसका जो डाटा है वो क्लियर कर देते हैं। यहाँ से स्टोरेज इसको क्लियर करके और जैसे ही आप इसको लॉगिन करेंगे तो आप अगर इसको लॉगिन करेंगे तो आपको क्या समस्या आएगी, जैसे कि यहाँ पे हम आपको क्लिक करके दिखा देते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का पेज ओपन होके आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक कर देना है। एरो वाले पे क्लिक करके आपको आगे बढ़ना है। आगे बढ़ने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डॉन का, तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। तो देखिए उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा सिलेक्ट लैंग्वेज का। तो अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में लॉगिन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे इंग्लिश वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करना है। इंग्लिश वाला ऑप्शन सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको कंफर्म वाले पे क्लिक कर देना है। अगर आप लोग यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट करके कंफर्म करते हैं और लॉगिन करने की कोशिश करते हैं तो आपका यहाँ पे लॉगिन नहीं होगा। आपको फिर से बैक जाना होगा। बैक जाने के बाद आपको या तो पोषण ट्रैकर ऐप को अनइंस्टॉल करना होगा या फिर जैसे कि हमने आपको बताया ऐप इन्फॉर्मेशन, वहाँ से आपको डाटा क्लियर करना होगा। तो फिर से आपका इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। तो आपको इंग्लिश वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डाल लेना है और यहाँ पे आपको एम पिन डाल लेना है। इस प्रकार से अगर आप लोग लॉगिन करते हैं तो आपका यहाँ पे ईजिली लॉगिन हो जाएगा। चलिए हम आपको लॉगिन करके दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमने इस पोषण ट्रैकर ऐप में इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद अपना मोबाइल नंबर और एम पिन दर्ज कर लिया है। दर्ज करने के बाद यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे तो आप आसानी से यहाँ पे लॉगिन कर पाएंगे। तो इस प्रकार से थी ये तीनों इन्फॉर्मेशन। तो इस प्रकार से अब आप लोग देख सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो लैंग्वेज का ऑप्शन है वो कितना इंपॉर्टेंट हो गया है। आप लोग को ये वाला लैंग्वेज जब तक सेलेक्ट नहीं करेंगे तो आप लोग ये तीनों काम नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार से हमने आपको तीनों समस्याओं के बारे में समझा दिया है किस प्रकार से आपको आगे काम करना है। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।